अमेरिका ने मंगलवार को संयुक्त राष्ट्र में ग़ज़ा में तत्काल युद्ध विराम की मांग करने वाले एक प्रस्ताव को वीटो किया। अमेरिका के इस फैसले की कई देश निंदा कर रहे हैं। सऊदी अरब ने अमेरिका के वीटो लगाने के फैसले पर खेद जताया है। सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर कहा, ग़ज़ा में तुरंत युद्ध विराम लागू करने के लिए लाए गए प्रस्ताव पर अमेरिका के वीटो लगाने पर हमें खेद है। सऊदी अरब इस बात पर जोर देता है कि आज सुरक्षा परिषद में सुधार की जरूरत है ताकि जिम्मेदारियों का निर्वहन किया जा सके और बिना दोहरे मापदंडों के बिना वैश्विक शांति कायम रखी जा सके। अमेरिका ने ये वीटो अपने खुद के एक प्रस्ताव को लाने के बाद किया, जिसमें अस्थायी युद्ध विराम की अपील की गई थी। अमेरिका के सहयोगियों ने भी इस कदम की निंदा की है और इस पर खेद व्यक्त किया है कि युद्ध विराम प्रस्ताव को अमेरिका ने ब्लॉक कर दिया। अपने प्रस्ताव में अमेरिका ने इजराइल को चेताया है कि वह रफाह में ना घुसे। इजराइल ने रफाह में घुसने की बात की है और 10 मार्च तक हमास को सभी इजरायली बंधकों को छोड़ने की डेडलाइन दी है। इससे पहले भी अमेरिका संयुक्त राष्ट्र में वोट के दौरान युद्ध विराम शब्द से परहेज करता रहा है। पंद्रह सदस्यीय सुरक्षा परिषद में तेरह देशों ने अल्जीरिया के प्रस्ताव का समर्थन किया, जबकि ब्रिटेन ने वोटिंग की प्रक्रिया में हिस्सा नहीं लिया। अमेरिका ने इस प्रस्ताव को वीटो किया और संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका की राजदूत लिंडा थॉमस ग्रीनफील्ड ने कहा कि अभी हमास और इसराइल के बीच बातचीत चल रही है और ऐसे में ये तत्काल युद्ध विराम का आह्वान करने का सही समय नहीं था।